हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel information about medicines में। दोस्तों, आज की इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे patanjali Ashwagandha capsules के बारे में। दोस्तों, patanjali Ashwagandha जो capsules होता है ये पतंजलि कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। इसके अंदर विटानिया सोमनीफेरा जो Ashwagandha होता है वो एक्सट्रैक्ट के रूप में 390 mg होता है। इसके अलावा इसमें जो Ashwagandha विटानिया सोमनीफेरा पाउडर्स के रूप में 50 mg होता है, ये रूट से होता है। तो इसमें जो है 440 mg Ashwagandha होती है। प्रत्येक टेबलेट में 440 mg Ashwagandha होता है। ये प्योर शुद्ध होता है। इसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई केमिकल्स या कोई किसी भी प्रकार का प्रिजर्वेटिव नहीं है। ये प्योर Ashwagandha है, शुद्ध Ashwagandha. और ये Ashwagandha हर एक Ashwagandha से, हर एक कंपनी के Ashwagandha से काफ़ी सस्ता है। इसकी ये जो 20 capsules है ये आपको मार्केट के अंदर 100 से 90 रुपये के आसपास मिल जाएगी। ये सबसे सस्ता Ashwagandha है और सबसे अच्छा Ashwagandha है। दोस्तों, ये एकदम शुद्ध Ashwagandha है, किसी भी प्रकार का कोई इसमें मिलावटी नहीं होता है। ये Ashwagandha मार्केट में हर एक मेडिकल स्टोर्स पर अवेलेबल होता है, वहाँ से आप ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Ashwagandha, जो पतंजलि का Ashwagandha है, उसके यूजेस और बेनिफिट के बारे में जानेंगे। उसको इस्तेमाल करने से क्या फ़ायदा होता है, इसके किस किस प्रॉब्लम्स में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा इसके डोज के बारे में जानेंगे कि ये कैसे इस्तेमाल की जाती है, कितनी मात्रा में हम खा सकते हैं, इसको कैसे ले सकते हैं, उसके बारे में डिटेल्स में जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो। दोस्तों, पतंजलि का जो Ashwagandha होता है ये काफ़ी पॉपुलर Ashwagandha है, काफ़ी मात्रा में ये बिकने वाला Ashwagandha है। ये मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकने वाला Ashwagandha है। हर एक कंपनी के Ashwagandha से ज़्यादा इसका मार्केट सेल्स होता है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है, इसका काम बहुत अच्छा होता है। दोस्तों, Ashwagandha जो होता है ये एक प्रकार की जड़ी बूटी है, ये बहुत ही पुरानी जड़ी बूटी है। इसका इस्तेमाल करने से ये शरीर में एनर्जी को प्रोड्यूस करती है, यानी ये शरीर को जो है एनर्जी प्रोवाइड करती है। इसका इस्तेमाल करने से शरीर में ताकत मिलती है। Ashwagandha जो होता है ये बहुत पुरानी, हज़ारों साल पुरानी जड़ी बूटी है। इसका इस्तेमाल जो है दिमाग की शक्ति को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर इसका रेगुलर इस्तेमाल किया जाए तो हमारी जो ब्रेन पावर है उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। जो हमारी सोचने की क्षमता है, बोलने की सुनने की क्षमता है, उसको जो है इंक्रीज़ किया जा सकता है। ये बहुत ही पावरफुल जड़ी बूटी है। इसके अलावा Ashwagandha को इंडियन जिनसेंग के नाम से भी जाना जाता है। ये जो है ये इसको विंटर चेरी भी कहते हैं। ये जो है एनर्जी को प्रोवाइड करता है, यानी इसका रेगुलर इस्तेमाल करने से शरीर में जो हमारी मसल्स होती हैं उनको डेवलप किया जाता है, उनको ग्रोथ किया जाता है मसल्स को। इसके अलावा ये हमारे पूरे बॉडी के लिए, पूरे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक, हमारे पूरे शरीर को ये शक्ति प्रदान करता है।
अगर बॉडी में किसी भी प्रकार का पेन हो, चाहे ऑस्टियोआर्थराइटिस का पेन हो या रोमेटाइड अर्थराइटिस का पेन हो, तो इसका इस्तेमाल करने से वो धीरे धीरे निकल जाता है। इसके अलावा ये अश्वगंधा जो होता है ये पुरुषों के लिए एक रामबाण दवा है। ये पुरुषों में सेक्सुअल जो यौन क्षमता होती है उसको बूस्ट करता है। इसके अलावा अगर ये पुरुषों में यौन क्षमता की कमी है तो उसको ठीक करने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल जो है पुरुषों में यौन क्षमता को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल करने से, अश्वगंधा के इस्तेमाल करने से पुरुषों में वीर्य की क्वांटिटी, उसकी क्वालिटी, उसकी मोटिलिटी, उसके शेप, आकार को भी इंक्रीज़ किया जाता है। अगर किसी भी पर किसी पेशेंट को, किसी पुरुष को ओलिगोस्पर्मिया की कमी है तो उसको ठीक किया जा सकता है। ओलिगोस्पर्मिया एक ऐसी कंडीशन है जिसमें पुरुषों में वीर्य में जो स्पर्म की क्वांटिटी होती है, लो स्पर्म काउंट जिसे कहते हैं, वो कम हो जाती है। तो अश्वगंधा का इस्तेमाल करने से स्पर्म की जो काउंट है उनको इंक्रीज़ किया जा सकता है। तो ये इस प्रकार से ये पुरुषों के लिए एक रामबाण दवा है। इसका इस्तेमाल पुरुषों में किया जाता है और इसका इस्तेमाल जो है जो है बॉडी को इन, जो एनर्जी प्रदान करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा ये मसल को ग्रोथ करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर डोज की इसके बात करें तो दोस्तों पतंजलि जो Ashwagandha capsules होती है, ये दो कैप्सूल जो है सुबह और शाम ली जाती है। ये दो कैप्सूल आप सुबह में ले सकते हैं और दो कैप्सूल आप शाम को ले सकते हैं। इस कैप्सूल को आप पानी के साथ भी ले सकते हैं या फिर दूध के साथ लेते ले सकते हैं। इसके अलावा patanjali Ashwagandha का जो कैप्सूल ये आप खाना खाने के पहले भी ले सकते हैं और खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। ये इसका लेने का तरीका है। दोस्तों ये जो अश्वगंधा होता है, अगर इसकी सही मात्रा ली जाए तो इसके कोई नुकसान नहीं होते हैं। याद रहे इसकी अधिक मात्रा भी नहीं लेना चाहिए क्योंकि नुकसान हो सकते हैं उससे अधिक मात्रा लेने से। अगर जो मात्रा आपको बताई गई है, अगर उस मात्रा के हिसाब से आप इसका सेवन करते हैं तो आपको निश्चित रूप से कोई नुकसान नहीं होने वाला है। इसका इस्तेमाल आप रेगुलर बेसिस पे कर सकते हैं, तीन महीने छः महीने। इसका लंबे समय तक इस्तेमाल करने से कोई नुकसान नहीं होता है। दोस्तों ये एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही पुरानी जड़ी बूटी है। इसका किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता है। इसका इस्तेमाल करने से शरीर में बहुत अच्छी एनर्जी मिलती है, शरीर को मजबूत किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल करने से ये स्पर्म क्वालिटी, क्वांटिटी को बढ़ाता है, पुरुषों की यौन क्षमता को भी बढ़ाता है। इसलिए जो है ये बहुत अच्छा हर्ब है, बहुत अच्छी जड़ी बूटी मानी गई है। ये आप हर एक मेडिकल स्टोर्स पर अवेलेबल होती है, वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों दवा के रिलेटेड कोई क्वेरीज हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much.